जामताड़ा से एक खबर सामने आ रही है, जहां एक बड़ी घटना हुई है। बताया जा रहा है कि आकाशीय बिजली गिरने से एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई। घटना नारायणपुर थाना क्षेत्र के चंदाडी लखनपुर गांव की है। मरने वालों में एक महिला और तीन बच्चे भी शामिल है। बताया जा रहा है कि सभी बंजारे थे और वो टेंट लगाकर उक्त गांव में रह रहे थे। मृतकों की पहचान पश्चिम बंगाल के कोटशीला के धूनू चौधरी की पत्नी 25 वर्षीय नेहा चौधरी, बेटा 11 वर्षीय अंकित चौधरी, 5 वर्षीय गगन चौधरी और बेटी एक वर्षीय इच्छा कुमारी के रूप में हुई है। हादसे में धनु चौधरी बाल बाल बच गए और घटना के समय टेंट में कुल सात लोग थे। घटना के बाद स्थानीय लोगों की मदद से 108 एम्बुलेंस को फोन कर दी गई और उसके बाद एम्बुलेंस से सभी को नारायणपुर सी एच सी एस सी लाया गया और वहां पर आयुष चिकित्सक डॉक्टर दिलीप बराई के द्वारा जांच की गई और मौत की पुष्टि के लिए सभी को जामताड़ा अस्पताल भेज दिया गया, जहां देर रात चारों को डॉक्टरों ने जांच के बाद मृत घोषित कर दिया।
टी जी नीट एस्पिरेंट्स के सपने को पंख देने आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट। यहाँ है smart classroom, one to one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor. Foundation classes from class six onwards. For your bright future visit Complete Solution Institute.
Jamtara से एक खबर सामने आ रही है, जहां एक बड़ी घटना हुई है। बताया जा रहा है कि आकाशीय बिजली गिरने से एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हो गई। घटना नारायणपुर थाना क्षेत्र के चंदाडी लखनपुर गांव की है। मरने वालों में एक महिला और तीन बच्चे भी शामिल है। बताया जा रहा है कि सभी बंजारे थे और वो टेंट लगाकर उक्त गांव में रह रहे थे। मृतकों की पहचान पश्चिम बंगाल के कोटशीला के धूनू चौधरी की पत्नी 25 वर्षीय नेहा चौधरी, बेटा 11 वर्षीय अंकित चौधरी, 5 वर्षीय गगन चौधरी और बेटी एक वर्षीय इच्छा कुमारी के रूप में हुई है। हादसे में धनु चौधरी बाल बाल बच गए और घटना के समय टेंट में कुल सात लोग थे। घटना के बाद स्थानीय लोगों की मदद से 108 एम्बुलेंस को फोन कर दी गई और उसके बाद एम्बुलेंस से सभी को नारायणपुर सी एच सी एस सी लाया गया और वहां पर आयुष चिकित्सक डॉक्टर दिलीप बराई के द्वारा जांच की गई और मौत की पुष्टि के लिए सभी को जामताड़ा अस्पताल भेज दिया गया, जहां देर रात चारों को डॉक्टरों ने जांच के बाद मृत घोषित कर दिया।